नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज है 14 नवंबर 2023 और आज Delhi Police कांस्टेबल का पेपर है और आज इस वीडियो में आपको Nd Shift का कंप्लीट एनालिसिस करवाएंगे। जीके जीएस के तो पूरे 50 क्वेश्चन आपको करवाएंगे जो क्वेश्चन आज पूछे गए हैं आंसर के साथ। तो जो साथी लोग आज पेपर देकर आए हैं वो मिला लीजिए कि आपने जो आंसर किया है सेंटर में वो सही है या गलत है। और जिनका पेपर अभी आने वाले दिनों में है साथियों, उनके लिए तो रामबाण है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आज कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सभी साथियों से रिक्वेस्ट है क्लास को एक लाइक कर दीजिएगा, क्लास पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों तक जरूर शेयर करिएगा। आप में से कोई भी साथी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए आपसे जो आज क्वेश्चन पूछा गया है Nd Shift में, जैसे कि क्वेश्चन था एक, भारतीय ओलंपिक संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो साथियों देखिए, भारतीय ओलंपिक संघ का गठन जो है 1927 में किया गया था और जिसके संस्थापक व अध्यक्ष कौन थे? सर दोराबजी टाटा, याद रखिएगा, ठीक है। द देखिए सर दोराबजी टाटा अध्यक्ष थे और सचिव कौन थे इसके? तो सचिव थे साथियों डॉक्टर ए जी नेहरेन, नोहरेन। याद रखिएगा, आपसे अगले शिफ्ट में या फिर आने वाले अगले दिनों में आपसे ये पूछा जा सकता है कि भारतीय ओलंपिक संघ के पहले सचिव कौन थे, तो डॉक्टर ए जी नोहरेन, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, ओजोन गैस का द्रव्यमान कितना है? तो देखिए ओजोन गैस का द्रव्यमान कितना होता है साथियों, तो याद रखिएगा 48 ग्राम पर मोल, ठीक है। देखिए 48 ग्राम पर मोल, याद रखिएगा, ठीक है। तो 48 ग्राम पर मोल इसका करेक्ट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, प्रसिद्ध संतूर वादक भजन सपोरी का संबंध किस घराने से था? तो देखिए प्रसिद्ध संतूर वादक पंडित भजन सपोरी का संबंध जो है साथियों सूफियाना घराने से था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाता सूफियाना घराने से। आगे आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी, ये नहीं पूछा था, आपसे पूछा था किनके मध्य हुई थी, यानी किनके किनके बीच हुई थी। तो देखिए पानीपत की जो पहली लड़ाई है ये साथियों 1526 में हुई थी, ये तो आपको पता ही होगा, याद रखना है। और ये किसके बीच हुई थी, तो ये बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी, याद रखिएगा, बाबर और इब्राहिम लोदी, ठीक है। और जो दूसरा युद्ध हुआ था 1556 में पानीपत का, ये किसके बीच हुआ था, तो ये अकबर और हेमू के बीच में हुआ था, याद रखना। और जो पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था 1761 में, ये अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुआ था, ये भी याद रखना। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था आरबीआई की स्थापना कब हुई थी, सिंपल क्वेश्चन था। तो आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो कि भारत का केंद्रीय बैंक है साथियों, इसकी स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को। तो केवल आपसे ईयर ही पूछा होगा, तो साल 1935 इसका करेक्ट आंसर हो जाता।
आगे अगर आपसे डेट के साथ पूछे तो याद रखना 1 अप्रैल 1935, और अगर इसका मुख्यालय पूछे तो आरबीआई का हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय मुंबई में स्थित है। ठीक है, एक क्वेश्चन था स्वपोषी किस गैस का उत्सर्जन करते हैं, ये क्वेश्चन मुझे सही से मिल नहीं पाया है। ठीक है, ये साथियों देखिए स्वपोषी जो होते हैं ये कार्बन प्रकाश संश्लेषण के समय ही जो है गैस का उत्सर्जन करते हैं, तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड आपका होना चाहिए था। अगर ये क्वेश्चन पूछा था तो इस क्वेश्चन पे थोड़ा डाउट है, अगर ये क्वेश्चन किस टाइप से पूछा था अगर याद है तो कमेंट कर दीजिएगा। देखिए एक क्वेश्चन पूछा था प्रधानमंत्री जनधन खाता, प्रधानमंत्री जनधन खाता का वाक्य क्या है? वाक्य यानी लोगो, लोगो यानी टैगलाइन जो है ना प्रधानमंत्री जनधन खाता का वो क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता साथियों सबका साथ सबका विकास। ठीक है, 100% ये क्वेश्चन आपसे पूछा था और यही आपका करेक्ट आंसर हो जाता। आगे देखिए क्वेश्चन पूछा था प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी किस वर्ष आई थी, यानी अर्बन जो है ना, यानी प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी जो शहरों में आवास बनता है वो किस वर्ष आई थी, तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाता 17/6/2015, यानी साल पूछा था तो 2015 इसका करेक्ट आंसर हो जाता। ठीक है, आगे आपसे क्वेश्चन पूछा था भारतीय संविधान में अनुच्छेद 39 का ए का संबंध किससे है, आर्टिकल 39 का ए आपसे पूछा था। तो देखिए साथियों अनुच्छेद 39 का ए का संबंध किससे है, तो याद रखिएगा समाज के गरीब और कमजोर वर्गों को मुफ्त विधिक सहायता यानी कानूनी सहायता प्रदान करना और सभी के लिए न्याय सुनिश्चित करना। ठीक है, एक क्वेश्चन आपसे और पूछा था आर्टिकल से कि अनुच्छेद 42 का संबंध किससे है, तो देखिएगा आर्टिकल 42 का संबंध किससे है, तो साथियों काम की न्याय संगत और मानवीय परिस्थितियां और मातृत्व राहत के प्रावधान से। आगे आपसे एक क्वेश्चन फिर संविधान से पूछा था कि भारतीय संविधान में संसद की विशेषताएं किस देश के संविधान से ली गई हैं। संसद की विशेषताएं यानी जिसको हम पढ़ते हैं संसदीय स्वरूप, है ना, संसदीय स्वरूप को किस देश से लिया गया है, तो ब्रिटेन के संविधान से। सिंपल क्वेश्चन था, बिल्कुल आप लोगों ने करेक्ट कर दिया होगा साथियों। साथियों आपका पेपर कब है ये आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और चैनल के अंदर मैंने बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको करवाए हैं Delhi Police के, जिससे डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको पेपर में देखने को मिल रहे हैं, उनको जरूर देखना। एक क्वेश्चन था अजीता श्रीवास्तव का संबंध किस राज्य से है जिनको जो है 2022 में पद्मश्री मिला था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये पूछा था, बहुत ही डीप क्वेश्चन था। तो देखिए अजीता श्रीवास्तव का संबंध जो है साथियों उत्तर प्रदेश राज्य से है। इनका जन्म जन्म जो है वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था, ठीक है, जिनको 2022 में पद्मश्री मिला था, ठीक है, संगीत के क्षेत्र में। और साथियों इनका संबंध किससे है, तो याद रखिए ये जो अजीता श्रीवास्तव जो है ये प्रसिद्ध कजरी गायिका है। देखिए कजरी जो कि उत्तर प्रदेश राज्य का लोकगीत है, कजरी कहाँ का लोकगीत है, उत्तर प्रदेश राज्य का लोकगीत है। तो ये जो कजरी है ना, कजरी लोकगीत, इसी की प्रसिद्ध गायिका है ये अजीता श्रीवास्तव, याद रखिएगा।
देखिए पद्मश्री से एक क्वेश्चन और पूछा है, मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। एक क्वेश्चन था कजरी तीज का त्योहार कहाँ मनाया जाता है। देखिए एक तो आपका कजरी लोक नृत्य है, कजरी लोक नृत्य जो कि साथियों उत्तर प्रदेश राज्य का है। एक है कजरी तीज का त्योहार कहाँ मनाया जाता है, तो देखिए कजरी तीज कई जगह पर मनाया जाता है, लेकिन सबसे प्रसिद्ध ये राजस्थान में है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाता साथियों राजस्थान। चलिए आगे देखिए, क्वेश्चन था झाली नृत्य। देखिए झाली नृत्य बड़ा डीप था, बड़ा अंदर से था, हाईलाइटेड क्वेश्चन ये है नहीं। तो देखिए झाली नृत्य का संबंध भारत के किस राज्य से है, तो करेक्ट आंसर हो जाता साथियों हिमाचल प्रदेश से। मतलब बोल सकते हैं कि आज कुछ ऐसे क्वेश्चन भी पूछे हैं जो कि नहीं बन सकता था। एक क्वेश्चन आपका ये था कि एशियन गेम्स की शुरुआत कब से हुई थी, तो देखिए एशियन गेम्स यानी एशियाई खेलों की शुरुआत कब से हुई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाता 1951 से। कहाँ? तो नई दिल्ली से इसकी शुरुआत हुई थी। आगे आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, इंद्रजाल किस लेखक के द्वारा लिखी गई उपन्यास है। तो साथियों इंद्रजाल की बात करें तो ये कहानियों का संग्रह है, ठीक है, और इसके लेखक कौन है, तो जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, ऐसे कई सारे ऑप्शन थे, चार ऑप्शन, उसमें से आपका राइट आंसर हो जाता जयशंकर प्रसाद। साथियों वीडियो को आप लोग जरूर लाइक करते चलना, क्योंकि आपके लिए दिन रात मेहनत करते हैं और आपको बिल्कुल 100% रियल और ऑथेंटिक क्वेश्चंस जो पूछा गया है वही आपको करवा रहे हैं। देखिए एक क्वेश्चन था कि चंद्रगुप्त मौर्य ने किसको हराकर मौर्य वंश की स्थापना की थी। सिंपल क्वेश्चन था ये। नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद को हराकर चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की थी, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता धनानंद। एक क्वेश्चन था फास्टिंग फिस्टिंग, देखिए बहुत चर्चित पुस्तक है ये, फास्टिंग फिस्टिंग पुस्तक के लेखक कौन है। तो साथियों फास्टिंग फिस्टिंग पुस्तक के लेखक कौन है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाता अनीता देसाई। आगे देखिए क्वेश्चन पूछा था राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल के बीच की कड़ी कौन होते हैं। तो भाई देखिए राष्ट्रपति और मंत्रिमंडल इन दोनों के बीच की कड़ी होते हैं पीएम यानी प्राइम मिनिस्टर, प्रधानमंत्री। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाता साथियों प्रधानमंत्री। आगे आपसे क्वेश्चन पूछा था एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं। ये भी बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था। तो देखिए एलोरा में कुल कितनी गुफाएं हैं, तो 34 गुफाएं हैं, याद रखिएगा, ठीक है। जैन धर्म, बौद्ध धर्म और हिंदू धर्म, इन तीनों धर्म के मिला के कुल मिला के 34 गुफाएं स्थित है एलोरा में। एक क्वेश्चन था लेबरा शब्द का संबंध किस खेल से है। तो देखिए लेबरा शब्द का संबंध किस खेल से है, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाता साथियों, तो राइट आंसर हो जाता वॉलीबॉल से, ठीक है। लेबरा शब्द का संबंध किस खेल से है, तो वॉलीबॉल इसका करेक्ट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा था कि रबी के मौसम में इनमें से कौन सी फसल उगाई जाती है। तो ध्यान से देखिए रबी के मौसम में इनमें से कौन सी फसल उगाई जाती है। चार ऑप्शन थे, उसमें से एक ऑप्शन आपका था चना, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता। बाकी के तीनों ऑप्शन वो खरीफ फसल थे, एक चना ही ऑप्शन में था जो कि रबी फसल था, तो चना करेक्ट आंसर हो जाता।
देखिए 2022 में भारतनाट्यम के लिए पद्मश्री पुरस्कार किसको मिला था? पद्मश्री से दो क्वेश्चन आपका पूछा था, एक अजीता श्रीवास्तव और एक भारतनाट्यम के लिए पद्मश्री किसको मिला था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाता साथियों मुथु मुथुकन्नम्मल, याद रखिएगा, ठीक है, जो कि भारतनाट्यम के, जो कि साथियों तमिलनाडु राज्य का शास्त्रीय नृत्य है, इसके गुरु हैं और इनको 2022 में पद्मश्री मिला था, ठीक है। एक क्वेश्चन था, गरीब कल्याण योजना किस वर्ष शुरू हुई थी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए गरीब कल्याण योजना ये किस वर्ष शुरू हुई थी? तो करेक्ट आंसर हो जाता 2016 में। यानी साथियों देखिए प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा जितनी भी योजनाएं शुरू की गई हैं सबसे क्वेश्चन आ रहा है और मैं उसका एक सेपरेट वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा, या तो यहाँ या तो 2.0 चैनल में, ठीक है, उसको देख लेना। तो 2016 करेक्ट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन आपसे पूछा है पूना पैक्ट कब हुआ था? ये तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ही, मैंने आपको बताया था ये क्वेश्चन पूछ सकता है और देखो आ गया। और देखिए पूना पैक्ट कब हुआ था, तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाता 1932 में, तो 1932 यह आपका करेक्ट आंसर हो जाता। साथियों आगे बढ़ने से पहले मैं बताना चाहूँगा बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मैंने आपको करवा रखे हैं, उनको देख लेना, पेपर देने जाना, ठीक है। तो 1932 करेक्ट आंसर हो जाता। देखिए एक क्वेश्चन आया था फीफा वर्ल्ड कप कितने वर्ष के अंतराल पर होता है? तो ये भी सिंपल क्वेश्चन था, आसानी से आप लोग आंसर कर सकते थे। फीफा वर्ल्ड कप की बात करें साथियों, फीफा विश्व कप की, जो कि फुटबॉल का विश्व कप होता है, ये प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर आयोजित होता है। जिस तरह क्रिकेट का वर्ल्ड कप जो होता है ओडीआई क्रिकेट का, वो भी चार वर्ष के अंतराल पर होता है। ओलंपिक खेल ये भी, ओलंपिक जो है ये भी प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर होता है। उसी तरह फीफा वर्ल्ड कप भी जो है ये प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर आयोजित होता है। एक क्वेश्चन था धोलावीरा कितने भागों में विभाजित था? तो साथियों धोलावीरा की बात करें तो ये तीन भागों में विभाजित था, है ना, तीन भागों में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता तीन भागों में। आगे देखिए क्वेश्चन पूछा था सतनामी आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? देखो ये क्वेश्चन भी बहुत सारे साथियों से नहीं बना होगा। तो सतनामी आंदोलन की बात करें साथियों तो इसकी शुरुआत घासीदास जी ने की थी और कब की थी ये पूछा था, तो 1820 इसका राइट आंसर हो जाता, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन था राज्यपाल के शपथ के समय अगर हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश उपस्थित ना रहे तो कौन, उनको कौन शपथ दिलवाएगा? अब सिंपल सा क्वेश्चन है ये। देखिए हाई कोर्ट यानी भारत के जो राज्यों के जो राज्यपाल होते हैं उनकी नियुक्ति कौन कराते हैं? उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। और यहाँ क्वेश्चन में पूछा है कि अगर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश उपस्थित ना रहे तो फिर राज्यपाल को कौन शपथ दिलाएगा? तो साथियों हाई कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश इसका राइट आंसर आपका हो जाता, ठीक है, उच्च न्यायालय के कोई वरिष्ठ न्यायाधीश। चलिए एक क्वेश्चन था 2011 के जनगणना के अनुसार किन राज्यों का जनसंख्या सबसे अधिक है। अब यहाँ देखिए सबसे अधिक जनसंख्या भारत का उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। उसके बाद आता है साथियों महाराष्ट्र, फिर आता है आपका बिहार तीसरे नंबर पर, चौथे नंबर पर आता है वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो साथियों यहाँ ऑप्शन में उत्तर प्रदेश भी नहीं था और बिहार भी नहीं था। यहाँ ऑप्शन का दो दो राज्य का जोड़ा दिया हुआ था और उसमें से एक जोड़ा आपका महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल एक साथ था, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाता, ठीक है। एक क्वेश्चन था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह नारा किसने दिया था? तो सिंपल सी बात है साथियों, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इस नारा को किसने दिया था? तो लोकमान्य तिलक ने, यानी बाल गंगाधर तिलक ने दिया था। चलिए आगे आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, आगामी ओलंपिक खेल 2024 में कहां पर आयोजित होगा? तो देखिए आगामी ओलंपिक खेल ये साथियों फ्रांस के पेरिस में आयोजित होने वाला है 2024 में, और इससे पहले जो ओलंपिक खेल हुआ था वो 2020 टोक्यो में आयोजित हुआ था, है ना। आगे देखिए क्वेश्चन था, मुखोटा नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो ध्यान से देखिए मुखोटा नृत्य का संबंध किस राज्य से है, तो करेक्ट आंसर हो जाता साथियों अरुणाचल प्रदेश से। तो अरुणाचल प्रदेश यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता। एक क्वेश्चन था, इनमें से कौन सा माइक्रो फाइनेंस बैंक नहीं है? यानी आपसे पूछा था कि चार चार बैंकों का नाम दिया हुआ था, उसमें से आपसे पूछा था इनमें से कौन सा एक माइक्रो फाइनेंस बैंक नहीं है। वहाँ एक ऑप्शन आपका आईडीबीआई बैंक था जो कि करेक्ट आंसर हो जाता, क्योंकि साथियों आईडीबीआई बैंक जो है ये माइक्रो फाइनेंस बैंक नहीं है। बात करें कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर से 10 क्वेश्चन जो आपसे पूछे जा रहे हैं, आपको पढ़ना केवल एम एस वर्ड है और एक्सेल है। एम एस वर्ड और एम एस एक्सेल से करीब 7 क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं, जैसे कि पहले शिफ्ट के एनालिसिस में मैंने आपको बताया था, ठीक है। और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन में से साथियों सिंपल क्वेश्चन ही आ रहे हैं, आप लोग आसानी से 22 क्वेश्चन कर सकते हैं इसमें। और मैथ के जो 15 क्वेश्चन है उसमें भी आराम से आप 13 या 14 क्वेश्चन कर सकते हैं इजीली, ठीक है। यानी अगर आप फंसोगे तो केवल जीएस में फंसोगे, और जो रीजनिंग की बात है ये उतना भी सिंपल नहीं है, एक दो क्वेश्चन ऐसा है जिसमें आपको ज़्यादा समय लग सकता है, तो उन क्वेश्चनों को आप स्किप कर देना। अब देखिए डेली शाम में एक क्लास आपको मिलेगी जिसमें प्रत्येक दिन के तीनों शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर आपको एक ही वीडियो में मिल जाएंगे, तो उस क्लास को आप लोग डेली जरूर देख लेना। तो साथियों चलिए, आपको क्लास कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और आपका पेपर कब है ये भी बताना। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बिल्कुल स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।